ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य श्रुतान्वितः मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशया। नमस्कार, जय माता की। आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जिसमें आज हम विशेष रूप से शरदीय नवरात्रों के विषय में चर्चा करेंगे। आप सबको शरदीय नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर आप किसी भी चीज को लेकर परेशान हैं, धन को लेकर परेशान हैं, पुत्र को लेकर परेशान हैं, अर्थात संतान को लेकर परेशान हैं, या आपके जो विरोधी हैं वो आपके पीछे लगे रहते हैं और आपको बहुत तंग कर रखा है, किसी रोग से परेशान हैं, या जन कल्याण की मन में इच्छा रखते हैं, धन की इच्छा रखते हैं, जो भी आपके मन में इच्छा है, अगर आपका लोन है वो पास नहीं हो रहा है, या किसी कारण से आपकी जो जमीन है वो नहीं बिक पा रही है, जो भी समस्या हो, समस्या आपकी अपनी, किसी भी प्रकार की समस्या हो, उसका निवारण लेकर मैं आज आया हूं। ये प्रयोग मेरा भी आजमाया हुआ है, केवल 9 दिन का ये प्रयोग है। इसको बड़ी श्रद्धा से करिएगा, जो भी परेशानी है वो इसके बाद आपसे दूर हो जाएगी, उस समस्या का निवारण अवश्य हो जाएगा। तो आइए जानते हैं उस विशेष प्रयोग के बारे में कि क्या है वो प्रयोग और करना कैसे है। देखिए, 17 अक्टूबर 2020 शरदीय नवरात्रे आरंभ होने वाले हैं, इसीलिए ये प्रयोग मैं विशेषकर अपने परिवार के सभी सदस्यों के लिए लेकर आया हूं, क्योंकि हर व्यक्ति किसी ना किसी चीज से परेशान है, लेकिन जो माता के नवरात्रे हैं, अगर उनमें आपने इस कार्य को कर लिया तो जो आपकी परेशानी है वो अपने आप ही खत्म हो जाएगी। एक सूत्र आता है दुर्गा सप्तशती में, यम यम चिंतयते कामम तम तम प्राप्नोति निश्चितम। मतलब जो भी आप चाहेंगे, जो भी आपके मन में इच्छा है, केवल उस इच्छा को अपने मन में रखकर देखिए, वो इच्छा मैं अपने आप ही पूरी कर दूंगी। ये माता के अपने वाक्य हैं। तो जब वो स्वयं ऐसा कह रही हैं तो फिर आपको किसी और के पास मदद मांगने की क्या जरूरत है। तो आइए अब सीधे चलते हैं उस प्रयोग के ऊपर, करना कैसे है आइए ये जानते हैं। सबसे पहले इन 9 दिनों में आपको हो जाना है सात्विक। अगर आप किसी भी तरह का नॉनवेज खाते हैं या कोई भी तामसिक भोजन का आप प्रयोग करते हैं, तामसिक वृत्तियां जो भी आपके अंदर हैं उन्हें त्याग दीजिए। इन 9 दिनों में उन सबका त्याग पहले ही कर देना है, आज ही से ही कर दीजिए। अब आगे क्या करना है, प्रातःकाल 7:25 के बाद और 1:30 बजे से पहले, इसके बीच की जो टाइमिंग है वो घट स्थापन के लिए परफेक्ट है बिल्कुल। इसके बीच में आप कभी भी घट स्थापन कर सकते हैं, अर्थात जो घड़ा पूजा वाले स्थान पे रखा जाता है उसे स्थापित कर देना है। उसे स्थापित करने के बाद जो भी आपकी डेली की पूजा विधि है उस, उस विधि से माता को मनाइए या जो भी आप पूजा करते हैं उसे करिए। उसको करने के बाद एक विशेष कार्य ये करना है, जौ वगैरह जो भी आप करते हैं उसे करते रहिए, उसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा। विशेषकर ये करना है कि अखंड ज्योत चेतन होगी।
अब यहां पर हम दो ज्योत चेतन करते हैं, शिव और शक्ति की। तो अगर आप चाहें तो आप भी दो ज्योत चेतन कर सकते हैं, नहीं तो केवल एक अखंड ज्योत से भी ये कार्य किया जा सकता है। मेरी माने और इस प्रयोग के अनुसार चलें तो आपको दो ज्योत अवश्य चेतन करनी चाहिए। अब करना क्या है, उन दो ज्योतों में घी भर लेना है और वो अखंड ही रहेंगी, नौ दिन जलती रहेंगी, उनको बीच में खंडित नहीं होने देना है, अर्थात वो किसी भी प्रकार से बुझ ना जाए। ज्योत चेतन करने के बाद उसमें डेली सुबह सुबह जो भी आपका पूजा का समय है, वैसे तो जो पूजा का समय है वो चार से लेकर सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट तक ही रखिएगा। उससे लेट में फिर क्या होगा कि माया जागृत हो जाती है, आपके भी रोजमर्रा के जो कार्य हैं उसमें आप संलग्न हो जाएंगे, तो मन में वो जो वो भक्ति रहनी चाहिए, जो वो श्रद्धा रहनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे कम हो जाती है। तो थोड़ा सा अपने आप को जल्दी उठाने का प्रयास करिए। चार से छह बजकर सैंतीस मिनट के बीच में ही इस कार्य को करना है। अब जब आपने वो जो चेतन कर दी है, उसके बाद उसमें रोज हमें भोग लगाना है। या तो मिश्री ले लीजिएगा या फिर पतासे ले लेंगे, जो भी आपको हो, किसी भी प्रकार का मीठा हो। विशेषकर तो लौंग का भोग लगेगा ही लगेगा। लौंग के साथ अगर आपके पास प्रसाद जो भी है, पतासे हैं, मिश्री है या जो मखाने होते हैं वो हैं, उनमें से किसी भी प्रकार की मीठी वस्तु का भोग लगा दीजिए। अगर आप खीर निर्माण करते हैं या हलवा बनाते हैं तो उनका भी भोग लगाया जा सकता है। अब ये तो जी हो गई भोग लगाने की बात, जो आपने वो ही दिए हैं। घट स्थापन मैं बता ही चुका हूं। घट स्थापन का जो मंत्र है आप इसे प्रयोग कर सकते हैं। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। केवल इस मंत्र को भी कर लीजिए, बाकी संकल्प और वो सब मैं नहीं बता रहा हूं। वो विशेषकर जब ब्राह्मण करते हैं उसे तो उन्हीं से ही करवाना चाहिए, वो ही सबसे श्रेष्ठ रहता है। क्योंकि कई बार गृहस्थी अगर संकल्प ले ले तो इन बंधनों को कई बार नहीं पूर्ण कर पाता है, कहीं ना कहीं वो संकल्प खंडित होने का भी खतरा रहता है। तो इसीलिए संकल्प नहीं लेंगे, केवल अपनी श्रद्धा से अपने मन ही मन में इस बात को सोच लीजिए कि मुझे नौ दिन ये कार्य करना है। अब हम जो चेतन कर चुके हैं उसमें भोग भी लगा चुके हैं। अब अब आ जाते हैं आपकी इच्छा के ऊपर। अगर आपको धन की इच्छा है तो जो मैं अब मंत्र बताऊंगा उस मंत्र का आपको जाप करना है और उस मंत्र के बाद सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र, इस जो पाठ है, इस पाठ के करने मात्र से भी जो भी मंत्र होता है वो स्वयं ही सिद्ध हो जाता है। तो इसको करना मत भूलिएगा, सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र। मैं यहां स्वयं भी आपको एक बार पढ़ना सिखाऊंगा और जो उसके रिटर्न होंगे, अर्थात जो स्क्रीन पर अगर आप नहीं देख पाए तो आप उसे डिस्क्रिप्शन में जाकर भी देख सकते हैं और उसको पढ़ना सीख लीजिए। आज ही प्रैक्टिस करिए और कल से उसे पढ़ना सीख लीजिएगा। अब पहले उस मंत्र के ऊपर आ जाते हैं जिसे धन की इच्छा है, धान्य की इच्छा है, अर्थात जिसके घर में किसी प्रकार की बरकत नहीं हो पा रही है, धन आता है लेकिन उसी स्पीड से विदाई भी ले लेता है। पुत्र अर्थात संतान की इच्छा है, जो भी आपके मन में इच्छा है, विशेषकर इन तीन प्रयोजनों से जुड़ी हुई, उन तीन के लिए मैं जो आपको मंत्र बताऊंगा उसका आपको जाप करना है। अब मैं इसकी संख्या आपको शुरू में ही बता देता हूं। विशेषकर इसकी जो होगी नौ मालाएं करनी है आपको। नौ माला, एक माला में 108 बार मंत्र आ जाता है और नौ माला के बाद आपको सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र पढ़ना है। तो जो ये सीक्वेंस है नौ माला और सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र, ये सब में सेम रहेगा। मंत्र आपकी जो इच्छा है उसके अनुसार आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। सबसे पहला मंत्र ले लेते हैं, आइए। ओम सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य श्रुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशया। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में जाकर भी उसे देख लीजिएगा। ओम सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशया। ये मंत्र आपने देख लिया है। इच्छाएं भी मैं बता चुका हूं। इस मंत्र के आपको 108 जाप करने हैं और 108 जाप करते करते इसकी 9 मालाएं करनी है। ये विशेष संख्या है इस प्रयोग के लिए, इच्छा पूर्ति के लिए। और उसके बाद आपको सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र का पाठ करना है। तो ये तो था जी धन, धान्य और संतान के लिए, जिसको इन तीनों में से कोई भी समस्या है आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जी रोग पर। एक तो ये समय ऐसा चल रहा है, ऊपर से वेदर भी अपने पूरे प्रभाव दिखा रहा है। कभी दिन में आप देखेंगे तो गर्मी हो जा रही है और रात के समय में ठंड हो जा रही है। तो ऐसे में कई जो होते हैं रोग भी बढ़ रहे हैं। तो हम रोग से बचने के लिए किस मंत्र का जाप करें, ये भी हमें इसी प्रयोग में मिल जाएगा। अगर आप किसी प्रकार के रोग से ग्रसित हैं, स्किन की डिसीज हो रखी है या कोई भी डिजीज आपको है, तो उसके लिए इस मंत्र का आपको जाप करना है। ओम रोगान शेषान पहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान अभिष्टान त्वम आश्रितान अविपन्नराणाम त्वम आश्रिता आश्रयताम प्रयांति। मैं एक बार फिर रिपीट करता हूं। ओम रोगान शेषान पहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान अभिष्टान त्वम आश्रितान अविपन्नराणाम त्वम आश्रिता आश्रयताम प्रयांति। इस मंत्र का जाप करना है, वही 108 बार एक माला अर्थात 9 मालाएं, और उसके बाद सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र का पाठ। केवल एक ही बार करिएगा, सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र का पाठ एक ही बार करना है। ये तो था जी रोगी व्यक्ति के लिए जो किसी भी प्रकार के रोग से ग्रसित है। कई बार क्या होता है कि अगर आप सक्सेसफुल बन रहे हैं या किसी भी क्षेत्र में अच्छी पहुंच बना पा रहे हैं, तो ऐसे में क्या होता है, आपके विरोधी जो हैं बहुत मात्रा में उत्पन्न हो जाते हैं। अब हमें क्या करना है, उन विरोधियों से, अगर आप परेशान हैं कि जी दुश्मनी बेवजह की हो जाती है और दुश्मन हमें बहुत तंग कर रखा है, किसी प्रकार का आपके ऊपर लोन है और उसका वो दबाव आपके ऊपर बार-बार बना रहे हैं, तो उससे बचने के लिए क्या करें, उसका भी उपाय मैं आपको बता देता हूं। क्या करना है देखिए, ओम सर्वा बाधा प्रशमन्नम त्रैलोक्य शैखलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यम स्मद वैरी विनाशनम। मैं फिर से रिपीट करता हूं, ओम सर्वा बाधा प्रशमन्नम त्रैलोक्य शैखलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यम स्मद वैरी विनाशनम। अगर किसी भी प्रकार के आपके शत्रु उत्पन्न हो गए हैं तो इस मंत्र की 108 बार एक माला, अर्थात एक माला में 108 जो मनके होते हैं, आपको वैसी 9 मालाएं करनी है। 9 माला करने के बाद सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र का आपको पाठ करना है। ये मैं तीनों प्रयोग बता चुका हूं आपको, कैसे माता को भोग लगाना है वो भी मैं बता चुका हूं कि जो आप प्रसाद लाएंगे पहले तो 2 लौंग उसमें रखनी है दिए में, उसके बाद जो वो मीठा प्रसाद आप लाएंगे, घी, मतलब माफ करिएगा जो मैंने बताया आपको हलवा, खीर, मिश्री, जो भी आप अपने पास से रख पाएं। ये मत सोचिएगा कि अब खीर बताया तो खीर ही जरूरी है, जो भी आपको मिल जाए, मिश्री भी मिल जाए वो भी चल जाएगी। उसका भोग लगाना है, अर्थात जब जोत चेतन हो जाएगी तो उसी जोत में उसे डाल देना है, वही वहां माता का भोग पदार्थ बन जाएगा। उसके बाद मैंने आपको बताया कि आपकी जैसी इच्छा है उसके अनुसार मंत्र जाप, उसके बाद सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र। तो इस प्रयोग को अवश्य करके देखिए, जो भी आपकी समस्या है वो अवश्य ही सुलझ जाएगी। अगर आप सात्विक तरीके से इसको कर पाए तो ये मानिए आपकी जो भी समस्याएं हैं वो सब सॉल्व हो जाएंगी। तो अवश्य करके देखिए। शरदीय नवरात्रों की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आने वाली वीडियोस में हम ऐसे ही विशेष विषयों पर चर्चा करते रहेंगे। और अगर आप सिद्ध कुंजिका स्त्रोत्र नहीं पढ़ पाते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में उसे जाकर देख लीजिए, वहां आपको उसके नोट्स मिल जाएंगे, आप वहां से भी उसे पढ़ सकते हैं। और आने वाली किसी वीडियो में, अभी तो फिलहाल नहीं, अभी आप इसे यूट्यूब पर जाकर देखिए, आने वाली किसी वीडियो में मैं आपको इसे पढ़ना भी सिखा दूंगा कि इसे कैसे पढ़ा जाता है। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ हमारे इस चैनल पे। जय माता की।